नमस्कार, Bihar InShots देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ अनिकेत कुमार। पिछले कई दिनों से लगातार चर्चाएं बनी हुई है Kashmir में जो बिहारियों की लगातार हत्याएं की जा रही है, ये मामला काफ़ी सुर्खियों में है। बिहार वाले काफ़ी गुस्से में है कि आखिर बिहारियों को बिहार के बाहर क्यों सताया जाता है, उन्हें हत्या कर दी जाती है, उनकी उनके साथ जो प्रताड़ना की जाती है। हमारे साथ कुछ छात्र हैं, हम इनसे बातचीत करेंगे। ये लोग भी पढ़ाई कर रहे हैं, आगे रोजगार करने के लिए पढ़ाई कर रहे हैं, आगे नौकरी पाने के लिए पढ़ाई कर पा रहे हैं कर रहे हैं। आगे अगर आपको बिहार में नौकरी नहीं मिलता है तो क्या आप भी जम्मू कश्मीर जाएंगे?
देखिए, सबसे पहले तो ये जो रोज़गार की आप बात कर रहे हैं, ये जितने भी सरकार है जो वादा किया उस पर कोई है जो खरा नहीं उतरा है। और बीजेपी जब स्टार्टिंग में आई थी 2014 में तो बोली थी दो करोड़ रोज़गार देंगे, लेकिन अब जो ये रोज़गार की स्थिति इतनी गिर चुकी है, इतनी गिर चुकी है कि लोग है जो इधर से उधर पलायन कर रहे हैं रोज़गार के चक्कर में। और इसी में हो, होता है कि वहाँ के जो लोग हैं उन सभी को प्रॉब्लम आ जाता है। जैसे बिहार की हमारी जनसंख्या बहुत ज़्यादा है तो यहाँ से अमूमन जाते ही हैं लोग, दूसरे महाराष्ट्र में जाते हैं, गुजरात में जाते हैं, Kashmir में गए थे, जो अभी Kashmir में आप ये जो प्रॉब्लम हुआ है, बिहारियों को जो मारा गया है, तो इसके पीछे यही कारण है कि सरकार की नीतियाँ हैं खास करके। और दूसरी बात है जो बीजेपी गवर्नमेंट जब से आई है तब से जो ये वायलेंस भी थोड़ा सा ज़्यादा बढ़ गया है। और Kashmir में आप सभी लोग देखिए ना, आए दिनों है जो कुछ ना कुछ घटना होते ही रहा है। तो इस पर सरकार को सोचना चाहिए। और साथ ही साथ बेरोजगार, हम तो नहीं जाएंगे, खैर हमारी बात है तो हम नहीं जाएंगे, हम patna में ही कुछ ना कुछ करेंगे और यहाँ खुद के बल पे ही कुछ ना कुछ करेंगे, लेकिन वहाँ नहीं जाएंगे। लेकिन बहुत सारे छात्र जाते हैं।
अच्छा, छात्र हैं आप, एक बात बताइए, लोग बिहार के बाहर जाते हैं रोजगार के लिए, नौकरी के लिए, कई छात्र हैं, कई लोग हैं जो मजदूर भी जाते हैं, तो अलग अलग राज्यों से अलग अलग बातें सामने आती है।
हम्म। हम्म।
कहीं बिहारियों को भगाया जाता है, कहीं बिहारियों को बाहरी कहा जाता है। अब तो Kashmir में जो हो रहा है वो देख ही रहे हैं। तो उसके बाद क्या जो नए लोग हैं जो आगे रोजगार अगर बिहार में नहीं मिलता तो उनके अंदर हिम्मत हो पाएगा कि वो बिहार के बाहर जाए?
नहीं, हिम्मत की बात तो रही है। ये एक्चुअली जो नौजवान है अभी पूरे भारत के, जब अगर नौजवानों को हम देखें तो नौजवानों में ऐसा नहीं है। ये जो थोड़े बड़े हो चुके हैं, तीस साल के ऊपर के जो व्यक्ति हैं, उनके मन में सोच रहता है और उन्हीं के द्वारा ये बोला जाता है। क्योंकि हम भी बहुत इधर उधर गए हैं, लेकिन हमारे जो दोस्त हैं उसके बीच इस तरह का नहीं हम लोग को, हमको महसूस हुआ है।
क्या लग रहा है इसको सरकार कैसे ठीक कर सकती है?
सरकार इसका दो ही चीज़ कर सकती है। सबसे पहले तो अवेयरनेस फैला सकती है, अवेयरनेस इसको फैलाना ही पड़ेगा। और दूसरा है जो इतना ज़्यादा वायलेंस है उसके खिलाफ है जो कानून की व्यवस्था है, कानूनी व्यवस्था, उसको है जो थोड़ा हाँ, रोजगार रोजगार तो है ही, इसको तो हम तीसरा में बोलते ही हैं आपको।
रोजगार का सृजन भी उत्पन्न करना चाहिए।
सबसे बड़ा तो यही है कि रोजगार अगर देते हैं तभी हो सकता है। इतना जो एसएससी पहले आता था बैंकिंग 2014 में बैंकिंग का दस हज़ार आता था, अब है जो एक हज़ार पे ला दिया है। बताइए, एसएससी का जो आता था उसका भी फॉर्म एकदम पूरी तरह से गिर चुका है और तीन तीन साल लग जा रहा है। 2018 वाला फाइनल अभी तक नहीं हुआ, बताइए।
रेलवे का एनटीपीसी का फॉर्म भराया था 2019 में, पाँच पाँच सौ एक्स्ट्रा दे दिए, सब दे दिया कि जब फॉर्म हो जाएगा तब आपको एग्जाम होगा तब वापस किया जाएगा। अभी तक वह यह है सी बी टी वन सिर्फ हुआ है, उसका भी रिजल्ट नहीं आया है। सी बी टी वन होगा, अभी देखिए 2019 में भरे थे, सी बी टी वन है जो 2021 में हुआ, सी बी टी टू है जो 2022 में होगा, और 2023-24 तक है जो टाइपिंग होगा, 25 के चुनाव के पहले, 24 के चुनाव के पहले है जो आएगा रिजल्ट। पाँच साल लगता है। तो इससे अच्छा कोई विधायक के काहे ना लड़ ले,
मतलब चुनाव लड़ना ही युवा पसंद करेगा।
चुनाव लड़ ले। हम तो यही कहना चाहेंगे कि इतना जो एनटीपीसी फॉर्म भर करके ज़िंदगी भर,
मतलब नौकरी लेने में मुश्किल होता है तो उससे अच्छा कि नेता बन जाए,
नहीं नहीं नहीं, नेता बनने का बात नहीं है। जैसे वहाँ भी पाँच साल का इन्वेस्टमेंट है, यहाँ भी पाँच साल का इन्वेस्टमेंट है, यहाँ पर ज़्यादा फायदा है।
विधायक बनने में ज़्यादा फायदा है।
बिल्कुल
तो क्या युवा सब विधायक का ही चुनाव लड़ेगा?
नहीं, हम कहने का मतलब कि कोशिश कर सकते हैं, जब ये देख रहे हैं कि इतने बेरोजगारी है तो काहे नहीं इसमें आना चाहिए। युवा जब तक आएंगे नहीं तब तक वो कैसे युवाओं के जो समस्या है उसका समाधान करेंगे। बड़े जो हैं वो सब बैठे हुए हैं, वो नहीं समाधान करने वाले हैं। हम ही लोग को आगे बढ़ना होगा।
इनके बात से कितना सहमत है कि युवाओं को राजनीति में आना चाहिए ताकि बिहार की जो व्यवस्था है वो सही हो सके?
देखिए, ये जो देश है युवाओं का देश है और एक युवा ही एक युवा की समस्या को समाधान कर सकता है। तो इसलिए कन्हैया कुमार जैसे हम उनके राजनीति से बहुत खुश हैं और वो पूरे ताकत के साथ इस राजनीति में आते हैं और जो भी हमारी हम हम युवाओं की बात को सरकार के समक्ष रखते हैं। तो इसलिए हम युवा को भी इसमें भाग बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना चाहिए।
अच्छा, एक बात बताइए, जिस तरीके से बिहार के बाहर जो है बिहारियों के साथ जो सलूक किया जा रहा है, खासतौर पर Kashmir में जो आपने सुना होगा, आप लोगों के अंदर हिम्मत करता है कि अगर रोजगार बिहार में नहीं मिलता है तो आप बिहार के बाहर Kashmir में जाकर रोजगार करें, गुजरात में जाकर रोजगार करें?
जी। जी जी। देखिए, इस पर सरकार को सख्त कदम उठाना चाहिए। एक महापुरुष कह गए हैं कि यदि बिहार देश का विकास करना है तो सबसे पहले बिहार का विकास होना चाहिए, लेकिन यह सरकार इस पर ध्यान ही नहीं देती है। यदि सरकार हमको यहीं पे रोज़गार मुहैया करा दे तो हमको क्या ज़रूरत है बाहर जाने की, दूसरे स्टेट में काम करने के लिए। और रही बात, हम दूसरे स्टेट में काम करने जाते हैं और दूसरे स्टेट के लोग भी यहाँ पे काम करने आते हैं, तो हम बिहारियों को एक हीन भावना से क्यों देखा जाता है? वहाँ पे हम लोग को तरह तरह के प्रताड़ना सहना पड़ता है। वहाँ पे लोग बिहारियों के नाम पे एक अलग उनका भावना बन गया है जो गलत है।
हमारा मेन लक्ष्य है कि हम बिहार में ही बीपीएससी करना चाहते हैं। जो बीपीएससी पद है, हमको बीडीओ बनना चाहते हैं बस। और रहा बात बेरोजगार का, तो इसमें Bihar Sarkar का सबसे बड़ा गलती है। जैसे गुजरात में जो फैक्ट्री किसे बनाया जा रहा है, वैसा फैक्ट्री बिहार में होता तो आज बिहार के लोग वहाँ काम करने नहीं जाते और उनका हत्या नहीं होता। और यहाँ जब रोजगार मिलता तो कोई बिहार से बाहर नहीं जाता। बिहारियों को बहुत कष्ट झेलना पड़ता है दूसरे राज्य में, और गलियाते भी हैं लोग बिहारियों को। मगर जो बिहारी करता है वो को, कोई राज्य का ऐसा युवा नहीं है जो कर सकता है।
क्या लग रहा है इनकी बातों से कितना सहमत है आप?
पूरा सहमत है उनके बातों से।
तो बिहार का जो पलायन है उसको कैसे रोका जा सकता है?
वही कि सबसे पहले नेता को उसके मतलब चेंज होना चाहिए।
सरकार बदलनी चाहिए।
हाँ सरकार बदलनी चाहिए उसके।
अच्छा, आपके एक साथी ने कहा कि युवाओं को राजनीति में आना चाहिए, कितना सही कहा उन्होंने? क्या लग रहा है युवा युवा अगर राजनीति में आते हैं तो बिहार की किस्मत बदल जाएगी?
देखिए जो भी बोले हैं लगभग तो सही ही बोले हैं ताकि मतलब कि युवा जब तक नहीं आएँगे उसमें तब तक तो मतलब कि कुछ होने वाला तो है नहीं सरकार का। काहे तो वही बार बार रिपीटेशन हो रहा है उस सरकार का मतलब कि बार बार वो वादा कर रहे हैं और वादा का मतलब एक बार भी अथी नहीं किया वो अपना निभाए नहीं।
तो अभी हम कुछ छात्रों से बातचीत कर रहे थे। आपको बता दें कि जिस तरीके से बिहार के बाहर बिहारियों के साथ जो सलूक देखने को मिल रहा है, फिलहाल तो बातें सामने Kashmir से आ रही है जहां पर कई बिहारियों की हत्या कर दी गई है, जिसको लेकर बिहार के युवा हैं ये काफ़ी ज़्यादा आक्रोशित है। इनका कहना है कि अगर रोजगार का सृजन सरकार बिहार में ही पैदा कर दे तो बिहारियों को बाहर जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तमाम बातें कह रहे थे, देखना है कि आगे सरकार क्या कुछ कदम उठाती है। हमारे साथ बने रहे, हम तमाम अपडेट आपको देते रहेंगे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, फेसबुक पेज को लाइक कर दे, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।